अबे यो क्या कर लिया सेथ रॉलिंस ने? ये जरा फोटो देखो उनकी, बैकी लिंच के साथ किसी तो शो पर, किसी इवेंट पे तो गए हुए हैं। यहाँ पे बिल्कुल अपनी जो बियर्ड है उसको खत्म ट्रिम करवा लिया, पूरा शेव ही किया होगा वैसे, लेकिन अब थोड़ी सी उनकी जो बियर्ड है वो उग गई है। एक फोटो वैसे मुझे और दिखी थी, वो बिल्कुल सेथ रॉलिंस के पुराने वाले टाइम की याद दिला रही है, जो वो डब्ल्यू डब्ल्यू से भी, डब्ल्यू डब्ल्यू में भी नहीं आए थे उससे पहले की। वो फोटो कहीं तो मैं लगा दूंगा इंस्टाग्राम पे, कहीं कम्युनिटी पे हो सकता है पोस्ट कर दो अगर मुझे दोबारा मिल जाए तो। लेकिन इस फोटो में देखो आप, अभी सेथ रॉलिंस ने ऐसा चिकना लुक कर लिया, तो क्योंकि अभी वो वैसे भी रिकवरी कर रहे हैं ना, तो पता है भाई वैसे भी टेलीविजन पे तो आना नहीं है, तो ये लुक देख के फैंस जरूर शॉक होगा, अरे सेथ रॉलिंस ने अपनी एज को पाँच दस साल पीछे कैसे कर लिया। वैसे ड्रिप तो इसमें भी लग रहे हैं सेथ रॉलिंस, मानना पड़ेगा।
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। Backlash के बाद की बहुत सारी बातें आपको बताने के लिए, लेकिन सबसे पहले रेसलमेनिया 41 की अनाउंसमेंट के बारे में आपको कुछ चीजें बताता हूं जो कि इस बार wwe ने बहुत ही ज्यादा अलग करी है। तो ट्रिपल एच ने, wwe ने, लास वेगस ने, एलिजेंट स्टेडियम ने, सबने कोलैब करके एक पोस्ट डाली जहां पे सबसे पहले हमको ये पता चल रहा है कि रेसलमेनिया जो है लास वेगस में होने वाली है। रेसलमेनिया 41 2025 की बात हो रही है। आपको पता है wwe पहले से अनाउंसमेंट कर देती है और अनाउंसमेंट वीडियो के अंदर बिल्कुल ट्रिपल एच इतने ज्यादा तगड़े लग रहे हैं ना कि जैसे भाई क्या तगड़ी चीज वो अनाउंस कर रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली साल का उनका सबसे बड़ा शो होता है, तो उसको उस तरीके से उन्होंने किया भी। एलिजेंट स्टेडियम से है ये, आपको याद होगा ये वही जगह है जहां पर I think आज से दो साल पहले हुई थी समर स्लैम, दो या तीन साल या एक साल, दो साल पहले हुई थी आई थिंक, उससे तो पहले हुई थी। तो वही जगह है। तो स्टेडियम के अंदर है, बड़ा शो है wwe का, ज्यादा से ज्यादा लोग वो फील कर सकते हैं। लेकिन अलग बात यह है कि wwe के हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हो रहा है कि अप्रैल महीने के सेकेंड हाफ में रेसलमेनिया शो हो रहा है, और क्योंकि इसकी डेट 19 और 20 है, ये दो नाइट का इवेंट आपको पता है जिस हर बार रेसलमेनिया होती है, इंडिया के टाइमिंग के हिसाब से वही हमारा बीस इक्कीस ही हो जाएगा। तो ये wwe ने इस बार अलग चीज़ करी है कि इसको इन्होंने अलग मतलब अप्रैल महीने के आ, आधा अप्रैल निकलने के बाद किया। यूजुअली wwe आपको पता है इसको फर्स्ट वीक में करवा लेती है, जैसा आप इस साल भी देख लो या फिर उससे पिछले साल भी देख लो, तो ये थोड़ा सा wwe ने इस बार यहाँ पे चेंज किया है। और लोगो आप मुझे बताओ कैसा लग रहा है, बहुत ज़्यादा फ्रेश ये वाइब दे रहा है। यूजुअली रेसलमेनिया के लोगो थोड़े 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 सिमिलर होते हैं, लेकिन इस बार थीम बेस्ड इन्होंने ज़्यादा ही इसको कर दिया। एक बार को नज़र में देख के ऐसा लग रहा है कि ये क्या कोई कसिनो वगैरह सब चीज़ें चल रही है क्या यहाँ पे, लेकिन हाँ वो रेसलमेनिया का वहीं लास वेगास, आपको अगर आप उस सिटी के बारे में पता होगा तो फिर आप समझते होगे इसे। तो इस तरीके से ये हो गई है रेसलमेनिया 41 के लिए ऑफिशियल अनाउंसमेंट। मिनेसोटा वालों को बहुत प्रॉब्लम हुई इससे, क्योंकि पहले वो सबसे आगे चल रहे थे कि उनको उनकी सिटी में रेसलमेनिया मिलेगी। Backlash का क्राउड तो आपको पता है कितना ज़्यादा धमाकेदार था, कितना ज़्यादा एनर्जेटिक था। सुबह रिव्यू वाली वीडियो में मैंने सब कुछ आपको अच्छे से बताया हुआ है उसमें। तो स्टेडियम में भी क्या wwe जाके फ्रांस में इवेंट करवा सकती है? तो निक खान ने एक मैसेज किया जो कि प्रेस इवेंट में आके ट्रिपल एच बोलते हैं कि जब Backlash चल रही थी तो उस टाइम मुझे स्टेडियम और क्वेश्चन मार्क करके ऐसा मैसेज किया निक खान ने, यानी कि हम तो बहुत खुश हैं जिस तरीके से हमारा Backlash वाला इवेंट गया है, हम दोबारा से यहाँ पर दोबारा आने के लिए बहुत एक्साइटेड हैं और शायद इस बार थोड़ा बड़ा जगह बुक करके wwe इसको करेगी, क्योंकि Backlash में जो लोग आए थे वो ऐसा भी नहीं था कि बहुत कोई ज़्यादा है कि बीस पच्चीस हज़ार तीस हज़ार ऐसा कोई ऐसा नहीं था मामला वहाँ पे, लेकिन उसके बावजूद भी कितना इलेक्ट्रिक था क्राउड वो तो भाई मतलब WWE की हिस्ट्री में ऐसा क्राउड नहीं आया था अब तक जो हमने टेलीवाइज इवेंट देखे हैं अब तक। तो उस हिसाब से उनको ऐसी ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए। इवन लोग कह रहे हैं भाई रेसलमेनिया जाके करवा दो वहाँ पे, क्योंकि इतना अच्छा क्राउड है, बेकार से बेकार मैचेस में भी फैंस को देखने में मजा आ जाएगा। हम चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ और ब्रॉक लेसनर को WWE ने backlash में मेंशन किया था, उनका रेफरेंस दिया था। तो आपको पता है एजे स्टाइल्स और कोडी रोड्स के मैच में एक मोमेंट था जब किमुरा लॉक में कोडी रोड्स ने फंसाया था एजे स्टाइल्स को, तो वहां पर माइकल कोल इस चीज़ को मेंशन करते हैं कि पॉसिबली ये कहाँ से आया है। और इस टाइम पर कोडी रोड्स और ब्रॉक लेसनर के जो इनका भी मैच backlash में हुआ था उसकी बात हुई थी। तो ये काफ़ी ज़्यादा क्लियर ही हो गया भाई, WWE बिल्कुल भी ऐसे हेजिटेट नहीं करी जैसा पहले हो रहा था कि भाई ब्रॉक लेसनर का नाम है इसको नहीं ले सकते क्योंकि इसके अराउंड कुछ कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है। अभी WWE ने उन सारी चीज़ों को पीछे छोड़ दिया है और इससे पाथ ब्रॉक लेसनर के रिटर्न का तो पहले जैसा ही क्लियर हो गया है क्योंकि ट्रिपल एच ने बोल भी दिया था सारी चीज़ें। तो ये धीरे धीरे ऐसा लग रहा है उस पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रहे हैं और शायद फिर एक डेट आएगी जब the beast incarnate Brock Lesnar आपके टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर हो जाएंगे अपने रिटर्न के साथ। अगली स्टोरी है WWE के king of the ring and queen of the ring के टूर्नामेंट के बारे में। तो WWE ने कल backlash के टाइम पे इसको अनाउंस कर दिया था। यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैचअप्स हैं वो कितने तगड़े बनाए हुए हैं, गुंथर शेमस, फिर रिकोशे और ड्रैगनोव, साथ में रे मिस्टीरियो और कोफी किंगस्टन और फिर गुंथर और फिन बैलर। तो इस बार WWE ने बिल्कुल दिग्गज सुपरस्टार्स को उसमें फीचर किया और मुझे लग रहा है कि अब तक जो इमेज बनी हुई थी किंग ऑफ द रिंग की कि यार किसी को भी थमा देते हैं, शायद ट्रिपल एच उसको अब यहाँ से चेंज कर रहे हैं और सऊदी का इवेंट है तो फिर ऑब्वियसली वो तो बड़ी बात हो ही जाती है। कोडी रोड्स और एजे स्टाइल्स का backlash वाला मैच, इसके ऊपर जो ओपिनियंस है वो काफी डिफरेंट फॉर्म हो रहे हैं। कुछ अपडेट या कोई स्टोरी नहीं बता रहा आपको, कुछ क्लैरिटी इसके बारे में दे रहा हूं इसको समझने के लिए। देखो WWE को देखने के लिए ना दो टाइप की ऑडियंस है, एक तो जो दो नहीं वैसे तो बहुत टाइप के, लेकिन मेजरली अगर उठाएं एक वो जिनको हंगामा बवाल चाहिए और एक वो जिनको रेसलिंग के ऊपर अगर WWE ज्यादा इन्वेस्ट करती है तो उनको देखने में मजा आता है, और ऐसी ऑडियंस WWE से बाहर ज्यादा है जब दूसरे प्रमोशंस की बात होती है तो। तो यहाँ पे अगर मतलब ये कोई जोर जबरदस्ती नहीं कर रहा भाई किसी को कि इसको मैच को बहुत पसंद नहीं आना चाहिए, किसी को भाई प्योर क्लासिक इंस्टेंट क्लासिक था, फाइव स्टार था, ऐसा भी नहीं है। और मेरे को ये भी नहीं लगता कि इस मैच को कोई हेट करने की जरूरत है क्योंकि हमेशा ही कोडी रोड्स और एजे स्टाइल्स का जब मैच उन्होंने दिमाग में सोचा होगा तो ये डिसाइड किया होगा कि भैया एक प्योर रेसलिंग मैच दे देंगे लोगों को ताकि उनको मजा आएगा देखने में, और वही चीज हमने इस मैच के अंदर देखी भी थी। तो इस हिसाब से वो डिफरेंट तरीके की ऑडियंस को मुझे लग रहा है WWE ने केटर करने की कोशिश की, जिनको ऐसा चाहिए कि भाई अगर आप ये सोच के बैठोगे यार इस मैच में किसी का रिटर्न हो जाए तो डेफिनेटली डिसअपॉइंटमेंट हुई होगी। अब मैं ऐसा बंदा हूं जो मैं कभी रेसलिंग वाली चीज भी प्रेफर कर लेता हूँ, कभी हंगामे वाली चीज भी प्रेफर कर लेता हूँ। तो ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे कि बहुत कुछ WWE ने गलत कर दिया है या फिर बहुत ही कुछ अच्छा कर दिया है, ये सिर्फ ऑडियंस के देखने का तरीका है। इसके ऊपर आप कौन, कौन से वाले टाइप की ऑडियंस हो। ड्रू मैकेंटायर भले ही WWE टीवी पे नहीं आ रहा है भाई, लेकिन इस बंदे का मुंह थोड़ी कोई बंद करवा सकता है। ये भी तो ट्रिपल एच, ये भी तो यही तो सीएम पंक से सीखे हुए हैं। तो उन्होंने क्या ट्वीट किया, जो डेमियन प्रीस्ट ने अपनी चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया उस पर लिखते हैं सब बीएस है, ये चैंपियन भी बीएस है, नंबर वन कंटेंडर भी बीएस है, फिनिश भी बीएस है, टैक्टिक्स भी बीएस है, सब कुछ बेकार है क्योंकि ड्रू मैकेंटायर ही नहीं है शो के ऊपर। अभी ड्रू मैकेंटायर रिकवर करेंगे अपने एल्बो से, फिर दोबारा से जरा वो चेस करेंगे वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप को। और बाकी आपको पता है क्लैश एट द कैसल तो हो ही रहा है, तो फिर वहां पे तो फिर है ना सीन बैठ ही सकता है अच्छा से ड्रू मैकेंटायर का।
नेक्स्ट बात करते हैं हम जो कल हमने शो पर रिटर्न देखा। एक तो मैं नाम बोलने में भी कंफ्यूज हो रहा हूँ, बड़ी मुश्किल से तो टामा टोंगा सीखा था, अब tanga loa बोलने की भी आदत थोड़ी रखनी चाहिए। शायद मैंने प्रीव्यू वीडियो में गलत ही बोला हर बार, मैंने टोंगा बोला क्या बोला मुझे भी नहीं पता, एक तो रात में वीडियो रिकॉर्ड करी वो। तो ये पहली बार नहीं है wwe में आया है, बल्कि इससे पहले भी इनका wwe में रन रहा है। पसीना आ रहा है मुझे क्योंकि एसी जो है बंद हो चुका है लाइट जाने की वजह से। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये मतलब 2014 के टाइम पर wwe ने इनको अपनी कंपनी से निकाला था और कुछ एक साल के लिए wwe के साथ थे, और उस टाइम पर इनका जो नेम था वो कमैचो था। और ये मेरे को याद भी नहीं भाई कोई ऐसे सुपरस्टार थे, क्योंकि ऐसे लोकल टैलेंट की तरह शायद wwe ने उस टाइम पर इनको दिखाया था। मेरे को तो याद भी नहीं आया कि ये कभी wwe में भी थे, जबकि उस टाइम में मैं देख ही रहा था wwe। लेकिन इसके बाद उन्होंने wwe से निकल के बाकी प्रमोशंस में काम किया, फिर ये टामा टोंगा के ब्रदर तो हैं ही, तो इस तरीके से ये जो है bloodline का वैसे पार्ट बन जाते हैं। टामा टोंगा की जैसी एंट्री भी वैसे ही tanga loa की भी हो चुकी है। अगर मैं हमेशा नाम को लेने में कुछ गड़बड़ करूँ तो भाई समझ लेना, क्योंकि ऐसा कंफ्यूजन अभी दिमाग में हो रहा है, थोड़ा सा सेट होने में टाइम लग जाएगा इसको। Roman Reigns को wwe ने अपने स्मैकडाउन के बैनर से हटा दिया भाई। तो यहाँ पे आप इस फोटो में देखो जो स्मैकडाउन का लेटेस्ट wwe ने बैनर अपडेट किया है ड्राफ्ट के बाद, यहाँ पे Cody Rhodes, Jade Cargill, Logan Paul और Randy Orton, बेली और साथ में बियांका ब्लेयर है। इसमें पहले Roman Reigns होते थे, लेकिन अभी वो यहाँ से गायब हो चुके हैं। इसका मतलब ऐसा लग रहा है कि शायद ब्रेक तो मिल रहा है Roman Reigns को थोड़ा ठीक ठाक सा, क्योंकि उनको पोस्टर से ही हटा दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पोस्टर में आने नहीं वाले Roman Reigns. जैसे ही उनका रिटर्न होगा भाई डेफिनेटली ये बात तो है ही कि wwe उनको पोस्टर में दोबारा से जगह दे देगी। अब वो डेट क्या होगी, वो जगह क्या होगी, उसके लिए ऑलरेडी bloodline की जो स्टोरी है वो तगड़े तरीके से प्रिपेयर हो भी रही है। पॉल हेमन ने कुछ रिएक्ट किया tanga loa के wwe के आने के उपलक्ष्य में। तो जो wwe ने रील शेयर करी इंस्टाग्राम पे, उसी को पॉल हेमन ने अपनी इंस्टाग्राम की स्टोरी में लगाया है। लेकिन अगर आप पॉल हेमन के रियल रिएक्शंस देखोगे तो वो रिएक्शंस कुछ ऐसे हैं जहां पे आप ये फोटो देख सकते हो, wwe ने खुद पोस्ट करी है, और यहाँ पे पॉल हेमन सिर्फ पीछे खड़े हुए हैं और वो टेढ़ी नजरों से देख रहे हैं। और अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि भैया बस पॉल हेमन वहां पे खड़े हो गए फोटो खींची, ऐसा नहीं है भाई, पूरा इसको सेटअप किया गया है। तो अब यहाँ से तो क्लियर हो गई है बात, जो हमको पहले लग रहा था कि जबरदस्ती पॉल हेमन को bloodline का पार्ट बनाया जा रहा है, वो एक्चुअल में उस चीज का पार्ट बनना नहीं जा रहा है और वो तो उससे दूर दूर ही जा रहे हैं। और ये फोटो भी इस चीज को यहाँ से क्लियर वे में बताती है। और ये तो ऑब्वियसली होना भी है, जैसे जैसे नए बंदे ऐड होंगे तो फिर ये सीन सेट होगा कि भाई अब Roman Reigns जब आएगा तो सिचुएशन कैसी होनी है, क्योंकि Roman Reigns नहीं bloodline के वो पूरे करता धरता रहे, तो वापस आके जब वो ऐसा माहौल देखेंगे तो फिर स्टोरी लाइन तो भाई अपने आप में इंटरेस्टिंग वैसी हो जानी है। बाकी कैसे ऐसी वीडियो यहाँ पे आती रहती है, तो अगर आप नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर सकते हो, और तब तक फिर लेते रहो जिंदगी के मजे।